नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका। बात करने जा रहे हैं आज जब चौथा दिन शुरू हुआ तो उसके साथ ही एक तस्वीर सामने निकल कर आई। hanuma vihari ने कैच छोड़ दिया, आसान सा कैच था और उसके बाद शुरू हुई ट्रोलिंग। marnus Labuschagne का ये कैच था। marnus Labuschagne जो कि अच्छा खेल रहे थे आ, इस पूरे के पूरे टेस्ट मैच में उन्होंने शुरुआत में नाइन्टीज में वो आउट हुए थे और आज भी उन्होंने अच्छा खेला, लेकिन hanuma vihari ने जो उनका कैच छोड़ा उसके बाद तो सोशल मीडिया पर ट्रोलिंग शुरू हो गई। सोशल मीडिया में लोग पूछने लगे कि क्या अंतर्राष्ट्रीय स्तर में वो खेलना डिजर्व करते भी हैं या नहीं, क्योंकि उन्होंने एक बहुत आसान सा कैच छोड़ दिया था। और कैच छोड़ने का सिलसिला आप अगर बीच में मेलबर्न टेस्ट को अलग कर दें तो एडिलेड में भी हमने बहुत कैच छोड़े, वहां पर ऑस्ट्रेलिया ने कम छोड़े, ऑस्ट्रेलिया ने मेलबर्न में बहुत कैच छोड़े, हमने मेलबर्न में नहीं छोड़े। अब फिर यहां पर आ जाइए सिडनी में, सिडनी में हम फिर कैच छोड़ते हुए नजर आ रहे हैं, ऑस्ट्रेलिया यहां पर कैच पकड़ता हुआ नजर आ रहा है। और यही सारी चीजें हैं जो एक मैच में किसी टीम को आगे या पीछे कर देती है, बढ़त दिला देती है या फिर ट्रायल करवा देती है। और यही वजह है कि इसका खामियाजा जो है Team India को भुगतना पड़ रहा है। hanuma vihari और उसके बाद फिर रोहित शर्मा ने भी एक कैच छोड़ा और जसप्रीत बुमराह की गेंद पर था। तो ये सारी की सारी चीजें, शायद अगर मैं गलत नहीं हूं तो उन्होंने टिम पेन का कैच छोड़ा है। और ये सारी की सारी चीजें हैं जो कि इस वक्त पे दिखा रही है कि Team India की प्रॉब्लम न सिर्फ लचर होती हुई बल्लेबाजी है, क्योंकि गेंदबाजी में तो लगातार Team India अच्छा कर रही है, हालांकि वो जो पिछले बल्लेबाजों को आउट नहीं कर पाती है उसका कभी भी कोई सोल्यूशन मिल जाए इसकी उम्मीद अब कमी नजर आती है, क्योंकि हम लगातार जब से cricket को देख रहे हैं तब से एक समस्या Team India के लिए हमेशा बनी रही है कि वो टेल हैंडर्स को आउट नहीं कर पाती है। और इसके साथ साथ अब ये कैचिंग की भी एक प्रॉब्लम है जो कि एक सीरियस कंसर्न है। बहुत बहुत शुक्रिया इस Video को देखने के लिए।